प्राणिस्वर इच्छरतीपने हमें जो सनन्द की वाड़ी थी है कल मैंने आपको बताया था कि सनन्द कार्थी होते हैं मोहर ये गरंथी बता रहा है कि इस पर अक्षरतीद की मोहर है इस पर कोई तर्क भी तर्क न करें जो कहा है वो आख मुतकर्माने क्योंकि तर्क से सत्य को जाना जाता है निर्ग तुम्हें कहा गया है तर्केन एवरिसी लेकिन कुतर्क सत्य से मनुष को बिचलित कर देता है और जब मनुष में तमगुड का रजगुड की का प्रदिभा हो जाता है रजगुड की अधिक्ता हो जाती है तो वो अपनी मानिता को थोपने के लिए कुतर्कु का सहरा लेता है या जितने महर्शियों के बीच में बारता हुई है कठोपुनी सद में नचकेता और यमाचारी का संभाद है यमाचारी कहते है कि है नचकेता न एसा तरकिन अपानेया तरक से ब्रह्मजयान प्राप्त नहीं होता क्योंकि वो बुद्धि कभी से नहीं है तो प्रस्त नहीं है कि बुद्धि का प्रियूग न किया जाए करना चाहिए लेकिन सद्धि को जानने की जिज्जा सैसे एक ऐसी आवस्था आती है जिसमें बुद्धि का कोई प्रियूग नहीं होता बुद्धि ना बिचेश्टे आओं तब परमामगती कि उस सवस्था में पहुचने के लिए समाधि में डुबना पड़ेगा हर बैक्ति समाधिस तनहीं हो सकता लेकिन हर बैक्ति सत्य का ग्राहक हो सकता है और अपनी अंतरात्मा को सुनने का प्रियास कर सकता है होता क्या है बिद्धानों में जान वुज़कर एक प्रविर्ति होती है कि जो मैंने कह दिया वो अंतिम सत्य है और उस को सिद्ध करने के लिए सारी ताकत लगा देती है किन्तो रिशी परंबरा में यह नहीं है रिशी परंबरा कहती है कि यह मुझे मालूम नहीं है आप अमुक के पास चले जाएए बिद्वान कहेगा कि नहीं मैं सब कुछ जानता हूँ मैंने जो कह दिया उसी को सत्य मानना है अब जानते हैं मुक्दबोद ब्याकरन कैसे बना एक सन्यासी थे मुझे उनका नाम ध्यान में नहीं आ रहा है उन्होंने जब अपना प्रोचन दे रहे थे संस्कृत में एक सब्द असुद बोल दिया किसी ने टोक दिया कि आपने गलत बोला है तो कहा कि नहीं मैंने सहीं बोला है और अपनी गलत बात को सिद्ध करने के लिए ब्याकरन का पूरा ग्रंथी रच डाला कि देखिए इस सुद्र से मैंने सहीं बोला है उनका दिल जानता है कि मैंने गलत बोला है लेकिन अपनी गलत बातों को सिद्ध करने के लिए सारी ताकत लगा दी और वो ब्याकरन आज भी पढ़ा जा रहा है कहने का से क्या है यदि सभी बित्वान अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनें और उसको प्रस्तुत करने का प्रयास करें तो मैं समझता हूँ संसार के सभी मतों में एकता अस्तापित हो जाएगी लेकिन ऐसा उनके लिए करना कठी नहीं क्योंकि रजगुड और तमगुड की प्रविर्टी उनको ऐसा नहीं करने देती है आज संसार में कुरान के नाम पर ही आतंक बात फैल रहा है और जानते हैं आतंके की जड़ में क्या है दुसित मान सिकता मैंने कल भी आपको बताया था कि सो आतंके को मारेंगे आप हजार आतंके और पैदा हो जाएंगे क्योंकि मान सिकता है दुसित है मनुस्स अपने विचारों का पुतला होता है महाभारत के जुद्ध के मुल में क्या था सकुने का दुसित विचार उस दुसित विचार से दुरुधन गरसित हुआ दुरुधन के कारण दोसासन गरसित हुआ करन दुसित हुआ चारों के जो चौकड़ी बन गई इसने माभारत की निवी रखी और उसमें 47 लाग से ज़्यादा ब्यक्तियों को अपने प्राण कमाने पड़े जदि एक सकुनी का बिचार सुध हो जाता, इन चारों का बिचार सुध हो जाता, तो सायद माभारत का युद नहीं रज़ा होता कोई बेक्ति सस्त्रों से लड़ता है किसी को मार देता है कि तो उसके हिर्दे की कलुष्टा चली गई तो कुछ नुकसान नहीं, कुछ लोग मरते हैं लेकिन एक दुसित बिचार जब संसार में परणित हो गई है यदि देवन का मदर्सा बंद हो जाया है तो भारत से 95 परसाद दंगे अपने अपसमाप्त हो जाएंगे और संसार से 70 परसाद आतन को बाद अपने ही अपसमाप्त हो जाएगा उसको मिटाने का उतरदाई तो राजी ने हमें दिया था लेकिन हमने ने किया मनुस क्या होता है हाथ पैर मुख सबके एक जैसे होते हैं लेकिन मनुस का ब्यक्तित बिचारों से निर्मित होता है बिचार ही मनुस को चलाते हैं बिचार ही मनुस को देवता बनाते हैं बिचारी मनुष्ट को राच्छस बनाते हैं और बिचारी मनुष्ट को ब्रह्मजानी भी बनाते हैं अभी आपने चुपाई सुने जिसमें कहा गया है काया जाहे रसुले में हरफ सुने एक काम मुहमद सहब के अंदर अक्छर की आत्मा थे में राज होता है उनकी आत्मा राजी के समुक जाती है नभी आजार हरो भाते सुनती है कहा सुभाने मुझको हरुङ नभी हजार तीस तुम जाहिर कीजियो और तीस तुम पर अप्तियार बा के जो तीस रहे सुराख्यों च्पाए बका दिर्वाजे खूल सी आखिर कौम आए कंसुल अंबिया में ये परसंग लिखा हुआ है 90 हजार हरुफ बाते हुई आज कल कुरान में जानते हैं कितने हरुफ हैं 67,000 के आसपास हरुफ हैं 67,000, 23,000, 11,000 कुछ हैं 67,000 के आसपास होने कितने चाहिए? 60,000 जाहिर के जियो और 30 तुम पर अक्तियार 30 सरीयत के तुम्हें जाहिर करना है और तरीकत के जो किसी को यो कि समझना तो बता देना जो हरुफ है मुक्तियात हैं 12, 14 होई कुरान में सनन्द की टीका में सबका अर्थ, विस्तार सेथ, व्याख्या सेथ लिख दिया गया है कुछ का था बारी में कुछ का असपश्ट नहीं था सब जितने हरुफ है मुक्तियात है सबकी विस्तित व्याख्या दे दी गई है चोपाई के साथ जब आप सनन्द की टीका पढ़ेंगे तो इस सारी बाते मालूम हो जाएगे जो मारिफत के हरुफ थे कहा कि जो रसूल जुवाद चड़े नहीं तो जो मुहम्मद साहब के रूफ जब अक्छर की आत्मा नब्बे अजार हरुफ बाते सुनकर के आती है तो वो सब भूल गए क्योंकि किसके मुक्से कालवाना था आक्रूल इमाम मुहम्मद महदी साहिबू जमा की तरस कुरान में लिखा है कि क्यामत के समय तुम अल्ला का दिदार करोगे सुएम अल्ला तहला परब्रम इमाम महदी के रुप में आएंगे चाहें सिया हो सुनी हो सभी इमाम महदी की बाट देख रहे है लेकिन जो बचा ये बहावी विचार धारा है जो सारे आतंक की जड़े ये उसामा बिन लादेन से लेकर ये आफ़कानिस्तान में कौन है मुसल्मान मुसल्मान को मार रहा है जो बहावी विचार धारा से मेल नहीं रखता उसको सब को ये मार देते हैं सुन्नी को मार रहा है पहले तो था कि सिया सुन्नी को मारते थे पहले तो उनको यह इता थे जो गैर मुसलिम है उसको मारो हिंदु को मारो क्रिस्टिनों को मारो अब मुसल्मान मुसल्मान को मार रहा है उनको आपस में संतोस नहीं हो रहा है तो सोचते हैं कि बहाभी विचार धारा के अतिरत जितने मुसल्मान हैं सबको माड़ागा इस पागलपन की जड़ में क्या है एक धर्मांदता एक आसुरी पना और मैं अस्पेश्ट कर दो कि मारिफत के जो सब्द हैं मारिफत के क्या हैं वो है सागर और सिंगार जिसमें नक से सिख तक राजी की जो सोभा का वर्डेन में मारिफत का जियान है वो महामती जी के द्वारा मुल्ट सरुप ने प्रस्टुत कराना था इसलिए मुहम्मद साहब को निर्देश नहीं था कि आप संसार में इस रहसी को उजागर कीजिए जो जितने हरुपे मुक्तियात हैं जिसके बारे में लिखा है कि ये उनके करना में बहुत महाम है सब की हत्या उने ने कराई चाहें अबो बकर हो उमर हो उस्मान हो अली हो सब के मरवाने में उनीक हात्रा और जब कुरान का संकलन जो बरतमान में आपको कुरान देखने को मिलना है नरेश जी आने वाले हैं आपको और भी स्थार से बताएंग वो उस्मान के द्वारे संकली थे और उसमें काफी हेरा फेरी है एक आयत कहेंगी कि अल्ला के खुशी के लिए इन इन जानुर का बद करो यानि कुर्बानी दो आगे की आयत में कहा जाएगा कि नहीं अल्ला तक पसुओ का मांस औरक्तनी पहुंचता दोनों ही कत्रों में बि जब आयसा से पुछा गया क्योंकि उसमें कुरान लिखित में नहीं था जब संकलन किया जा रहा था तो आइसा कह देती थी कि क्या करें बखरी खा गई ताल की पत्तियों पर लिखा जाता था जिसको चिपाना था चिपा दिया जाता था आज वही आयते जड़े की जड़ और हर कोई अपने धर्वगरंद से प्रेम करता है जब उसका विक्र दर्थ किया जाएगा तो जगड़ा बढ़ेगा और यही करण है कि संसार में आतंकबाद बढ़ आए आयत पर संग यह है कि परमधाम की भासा क्या हो सकती है खेल मे मेदी तोतला जुबा कजा एठोर आप देखिए इसके रबत तो हुआ सबको मालूम है कोई भी प्रस्ण कर सकता है आप कहते है कि परमधाम सब्दातीत है क्योंकि प्रकास की चुपाई है सब्दातीत निधिलाए सब्द में यह तो किरंतन की चुपाई है जीव के लिए भटकार है कि सब्दातीत क्या है बेहत सब्दातीत के पार के पार सब्दातीत बेहत के परे है अक्षर और अक्षर के परे है अक्षरातीत परमधाम क्या हुआ जब सब्दातीत के पार के पार है तो आप करते हैं कि परमधाम मेराजी का ये नाम है जगड़ा किस पर चल ला है आप हिंदी में नाम रखिए, अर्बी में रखिए, अंग्रेजी में रखिए ये सारी संसार की भासाएं है तो जब सारी संसार की भासाएं है और परम धाम के लिए बाड़ी कह रही है आगे तो नूर तजला तहां जुबा बोल है और खेल में मेदी तोतला तोतला कार्थ क्या होता है प्राण नाजी के मुखारविन से जो बाड़ी निकलेगी उस साहितिक भासा नहीं होगी आप देखिए साहितिकी भासा क्या होती है मैं आपको एक दिश्टान देकर बताता हूँ कावत कही जाती है सूर ससी तुलसी रवी उडगन के सो दास अब के कवी खद्योत सम जहता है कहरत प्रकास सूर दास को चंद्रमा बताएगा तुलसी दास को सूरी बताएगा के सव दास को जानते हैं क्या बताएगा जुगनु जुगनु आप देखते हैं रात के उजाले में कारण क्यों कि के सव दास जी संस्कृत के विद्वान थे जब वो कावी रचना करते थे तो संस्कृत के स्लोकों का जैसा के तैसा हिंदी में काव बना देते थे, वो इतना क्लिष्ट होता था, कि समानी भक्ती समझ में ही नहीं आता था. आप सोचिए, जो संस्कृत साहित का अध्यन रखते हैं, उन्होंने बाणभट की कादंबरी पढ़ी है, पहले ही मस्रीज जबाब दे जाएगा. और जो अंग्रेजी पढ़ने वाले हैं, जिन्होंने अर्विंद का साहित पढ़ा है, आधा पेज का जब एक ही वाकिर रखेगा, तो अब क्या अर्थ लगाएंगे? जो इंग्लेज में पैदा होगा, वो भी दस बर सोचेगा कि कुछ क्या कहा जा रहा है. देखिए, अंग्रेज का बच्चा जब पैदा होता है, जन्मे से ही अंग्रेजी बोलने लगता है, उसको किसी पढ़ साले में भेजना नहीं पढ़ता है. अर्व में जो पैदा होता है, जन्मे से अर्वी बोलना सुरू कर देगा. हिंदुस्तान में पैदा होने हैं और बच्चा, उसको हिंदी सिखानी नहीं बढ़ती. नर्शरी में एडमीशन लेने से पहले वो सुध हिंदी बोलना सिख जाता है, क्योंकि वो सुन रहा है. परमधाम की भासा क्या है? प्रस्न ये होता है. मनुष एक है. अलग-अलग एस्थानों में जो भासा बोली जाती है, उस सब्दों को ग्रहन करके हम ब्यक्त करती हैं. किन्तु परमधाम तो सीमा से परे हैं. हम इस संसार में जो कुछ भी बोल रहे हैं, बाणी में कहा है कि सब्दा ती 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 निदी लाए सब्द में मेट्यो सबन को अंधकार. सब्दा ती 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 निदी परमधाम की बाते हैं. परमधाम की सारी बाणी तो हिंदुस्तानी में भी है. हिंदुस्तानी का अर्थ क्या है? जो मिस्त्रित भासा जो लोगों की जबान हो, साहित का इसमें प्रस नहीं, इसमें उर्दु के सब्द हैं, अर्वी के हैं, फार्सी के हैं, संस्कृत के हैं, और जो बोल चाल की आज से 300 साल पहले की भासा थी, उस सारी इसमें दी गई है, जो जन भासा को हम हिंदुस्तानी भ नहीं होता, ब्याकरण से ये बधी हुई भासा नहीं है, तो बसुता है क्या है, ये हिर्दे की भासा है, आप देखिए, दो महिने का बच्चा है, वो भी मां से बात करता है, बोल नहीं सकता, आखों से बोलता है, एक दिन का बच्चा भी मां से बात करता है, उसकी आखे अप तक पहुंच आती है जदी कोई ब्यक्ति हजार किलो मेटर पर दूर हो गहन रिष्टा हो उसको बुखार लगे तबियत खराब हो तो उसके निकटवर्ती संबंदी को कुछ न कुछ अपसकुन होने लगते हैं हिर्दय में कमपन हो जाता है बिना बोले हिर्दय के तार से निक है मैं आपको सलल तरीके से इस तत्य को समझाना चाहता हूं कि परंधाम की भासा क्या होती है देखिए हमारे देश पर गुलामी का भी भी असर पड़ा हुआ है आप कितना भी पढ़े लिखे हो जदी आप धोती पहन करके जाते हैं दक्षे भारत में तो सम्मान है उत्तर भारत में धोती पहन कर जाने वाला बेक्ति किसी आफिस में जाता है तो दिल्ली जैसे सहरों में लोग यह समझेंगे कि कोई अनपढ़ आदमी आ गया है और बिस पचीस अंग्रेजी के सब्द रट लिया बिदेशी भेसमुसा में जाता है और अंग्रेजी का उचान कर दे है तो लोग किया समझते हैं कुछ पढ़ा लिखाद लिया गया है आप पीएश्टी भी कर लेजिए संस्क्रिट से कर लेजिए अंग्रेजी हिंदी से कर लेजिए आपकी सिक्षा का मात्र जन्मानस में नहीं है क्योंकि उसके उपर अंग्रेजियत का भुद्सवार होता है भासा ग्रहन किजिए लेकिन अपनी भासा का अपमानन किजिए क्योंकि वो आपकी मात्र भासा है मैं कहना क्या चाहरा हूं रसिया का ब्यक्ति जब आता है रसिया का राष्ट्पती आएगा तो रसियन में ही बोलेगा वो यह बाट नहीं देखेगा कि भारत के लोग रसियन नहीं समझ जेंगे वो उसका निर्देश होता है आपको जो करना हो किजिये मैं तो रसियन में बोलूँगा चाइना का रस्ट्पती आएगा तो चाइनीज भासा में ही बोलेगा बले ही दो भासिया की साहिता ले ली जाए लेकिन उसको स्वाबिमान एपनी भासा पर वो चाइनीज को छोड़कर हिंदी या अंग्रेजी में बोलने के लिए किसी भी कीमत पर आजिगा यह भारत है जहां के लोग हिंदी अच्छे बोल सकते हैं लेकिन कहते हैं कि हमें हिंदी नहीं आती है वो अंग्रेजी बोल कर दिखाना चाहते हैं कुझे अंग्रेजी ज्यादा आती है बले ही उनको अंग्रेजी ज्यादा नहीं आती हो लेकिन गौरों समझते हैं मैंने कई बार ट्रेनों में दिखा है मैं जानता हूं कि उनको अंग्रेजी अच्छी नहीं होती फिर भी अंग्रेजी का पेपर लेकर बैठ जाते हैं ट्रेन क्या अर्थ है? उनमें हीन भावना ग्रसित कर गई है कि अंग्रेजी में बोलेगे तो हम ज्यादा उनत्सिक करें तो जब चाइना का राष्टपती आएगा रसिया का राष्टपती आएगा तो जानते हैं क्या किया जाता है? ऐसे सन्यतरुक आविस्कार किया गया है कि अनेक भासाओं में उनका अनुबाद सोतह होता रहता है आप सोचिए जदी जड मसीन में इतनी सामर्थ है कि अनेक भासाओं में एक साथ अनुबाद प्रकासित किया जाता है किस किस तरह से माध्यम से कैसे होता है, मुझे उस तक्निक का ज्यान नहीं है जेतन मस्रिष्क तो कहीं न कहीं लगा हुआ है जो इस सारा किनानित कर रहा है इस माया के संसार में जब एक ब्यक्ति एक भासा में बोल ला है और कई भासाओं में सीधा प्रसारन हो रहा है तो आप सोचिए, परमधाम में राज्जी क्या किसी भासा भी से बढ़े है कि आप यही नाम कहेंगे तो राज्जी खुर सोगे नहीं तो रूट करके बैठ जाएंगे वो अक्षरतीत है, किसी बंधन में रहने वाला नहीं उसके बनाए हुए संसार में तो सभी बंधनों में नियमों में बते हैं उसको भी हम नियमों में बाहन देते हैं कि राज्जी को यही कहा जाएगा हमारी भावात्म कभी व्यक्ति हो सकती है जैसे सबसे अधिक सरीयत का सिकारत मुसलमान ही होते हैं उनको यह लगता है कि जो अल्ला सब्द नहीं बोलेगा उसका कल्यान नहीं होगा कल भी मैंने बताया था हिंदू समझते हैं कि गायतरी मंत पवित्र है यह सुद्र के मुख से उचारेत नहीं होना जाए नहीं तो असुद्ध हो जाएगा कैसे कैसा विधान बना दिया राज कार्थ क्या होता है अतधिक प्यारा जो सबका स्वामी हो सबका सर्वस्थ हो उसको राज कहते है लक्षमी जी कहें सुनो मेरे राज मेरे आतम अंग उपजत है दाज लक्ष्मी के राज कौन है? विश्नु भगवान लक्ष्मी के प्राणनात कौन है? विश्नु भगवान यह भावात्म का भी बक्ती है उसको हम अर्भी में कोई सब्द प्रियो कर सकते हैं अंग्रेजी में कुछ भी कर सकते हैं राज जी को भासा से भेसभूसा से किसी भी बंधन में नहीं बादा जा सकता हुए राज जी कावेश महामती जी के धाम मिर्दे में बैठ कर जो मार्फद की वाणी कह रहा है आप देखें, अभी आपने किरंतन सुना जब हाक सूरत दिल में चुभे आप दिल लोग में यो इसके आतम खड़ी हो एक एक सब्दे पर नजर देखें कहीं अर्भी सब्द का प्रयोग हो रहा है कहीं हिंदुस्तानी भासा का प्रयोग हो रहा है कहीं कुछ का प्रयोग हो रहा है नेतर सब्द तो संस्कृत का सब्द है नेत्र हिंदी का सब्द नहीं है, संस्कृत के सब्द हिंदी में प्रयोग होते हैं, अस्दिक्तर, लेकिन सारी भासाओं के सब्द और भासा का सौंदर देखिए, कोई कितना भी बढ़िया भचन बनाने वाला हो, वो भाव उतने गहरे नहीं हो सकते, क्योंकि भचन बनाने व कौन कह रहा है, महामति की आत्मा कह रही है, अब इसके समनार तक कोई भचन बनाएंगे तो नहीं बन पाएगा, वो भाव नहीं आ सकते, क्योंकि कहने वाला कौन है, राजी कावेश, अब सिंगार में एक प्रकण़ ही आए, आसिक मासुप के जवाब, रूहों, रे मैरे त सदा तुमें चाओं, अब ये कौन कर रहा है, राजी कर रहा है, अब इसके समनार तक कोई भचन बनाएंगे, तो यदि आप उस मारिफत की अवस्था में पहुंच गए हैं, राजी का आदेश होगा, तभी आप भचन में वैसा भाव भार सकते हैं, अनितन नहीं भरा है, तो बाणी की महिमा को नहीं जान पाता, मैंने कल भी कहा था, आज भी कह रहा हूं, कि सनन्द की माता को कौन समझेगा, जो चारो वेद पढ़ चुका होगा, कुरान पढ़ चुका होगा, बाइबल पढ़ चुका होगा, वो समझेगा, कि सनन्द ग्रंत पूरे संसर को ए मुहम्मद साहब को आदेश हो गया कि अभी मौन रही है जब क्यामत का समय आएगा स्वाहिम परब्रम इमाम महदी के रुप में आएगे तो इसको बोलेंगे आपको नहीं बोलना है तो आप सोचिए ओर राजी ने हमेश सनन्द के रुप में जान दिया और हम सुन्दर साथ हैं हमने एक छोटा सा संपरदाय बना लिया कि उन नाम के पीछे लड़ते हैं हमारा ये नाम है वो कहेंगे कि तुम्हारा नाम छोटा है और यह तो बैसरों का काम है जिनको बिचारों को जान नहीं मिला सालिक राम के पूजा करते करते राम चरित मानस पढ़ते बागवत पढ़ते पढ़ते जिनकी उमर गुजर गई जिनको परमधाम का जान नहीं मिला उनको ये लड़ाई सुभा देती है सुन्दर साथ के लिए नहीं हम केवल बाद्धे हैं परमधाम के सासो सत्त को संसार में फैलाने के लिए इसलिए परमधाम की जो भासा है इसके रबद हुआ किस भासा में हुआ क्या उत्तर दे सकते हैं परमधाम की भासा सब्दातीत भासा है जब आप मैं आपको एक दिश्टान दे रहा हूं मेरे पास किल पांच इमनेट का समय है और आप जानते हैं मैं समय का उलंगर नहीं करता हूँ इसने मैं जल्दी जल्दी कह देता हूँ कल मैं पोसिज कर सकता हूँ जब सुच्छ शरीरधारी मालेजी एक अंग्रेजी बोलने वाला है दक्षिन भारती सिद्पूरुस हो गया और एक उत्तर भारती है जिसने संस्क्रित में बोला है जीवन भार दक्षिन की तमिल भासा नहीं बोला है और तमिल नार्ट में पैदा होने वाला व्यक्ति जिसने कभी हिंदी नहीं बोला है दोनों सिद्पूरुस हो जाए तो क्या आप आकास में मौन रहेंगे नहीं, वो संकल्प मातर से दूसरे के हिर्दे की सारी बातों को जान जाएंगे, जैसे माँ अपने दो महीने के बच्चे के हिर्दे की सारी बातों को जानती है, आंकों से देख कर जाती है, कि मेरा लाडला भूखा है, और बच्चा भी कि माँ को खुश कैसे करना है कि मुझे दूर पिलाओ, और कुछ नहीं बोलेगा, आँखों की तरफ देखेगा, रोने की आवाज बदल देगा, रोना तो जानता है, जदि रो भी नहीं सकता, तो आँखों की दिष्ट बताती है कि बच्चा क्या चाहता है, तो आप सोचिए, माया के संसार में जब ऐसा होता है, तो इस किरवत के लिए राजी बदे वे नहीं है कि हिंदी भासा में बात करेंगे, संस्कृत में बात करेंगे, संसार की सारी भासाएं भी परमधाम में हैं और कोई भी भासा नहीं है, वहां आत्मा की भासा है, संकल्प मातर से जो कुछ जानना चाहेंगे, सब कुछ आपको विदित होगा, मैं आपको एक सची घटना बता देता हूँ, उससे बात और सरल हो जाएगी, एक बार रामकरिश परमांस किसी टेन में जा रहे थे, वैसे ये बात किताबों में बहुत कम मिलती है, मैंने बेक्ते के मुख से सुना है, मैं परतक्षी दर्सी तो नहीं हूँ, लेकिन उनकी बात सच लगती है, दो आंग्रेज आपस में लड़ गए, किसी बात पर, टेन के डिबवे में रामकरिश परमांस भी बैटे थे, अब रांग्रेजें को तो जो बात होती है, सीधे कोट में पहुंच जाते हैं, जज ने पुछा था कि कोई गवाँ था, जो तुम कह रहे हो कि ये बात है, ये बात है, तो रामकरिश परमांस को लाया गया, रामकरिश परमांस कहते हैं कि मैं यह नहीं बता सकता कि कि किस बात पर लड़ रहे थे, लेकिन मैं यह बता सकता हूँ कि क्या कह रहे थे और उन्होंने एक नहीं कई भासाओं में बोल दिया आप सोचिए रामकृष्परमान्स तो पांचवी क्लास भी नहीं पड़े थे कैसे जान गए कि दो अंग्रेज क्या बाते कर रहे हैं योगी थे यह गटना पारमान्स महराशी रामत्तम दाजी के साथ भी हुई जिए मुझाहित पूर में एक जन्वना ब्रामान ने उनको कट सब्द बोल दिये और परचुनोती दी कि तुम्हे कुछ नहीं आता तो महराजी ने अनेक बेदमंत्रों का उचारन करके उसको सर्मिंदा कर दिया था और वो ब्रामण नहीं थे चमेल सिंधे थी ब्रामात्मा संध्या कर रही थी परमधाम की ब्रामात्मा और माराजी ने पुछा कि भई क्या कर रहे थे तो आप जानते हैं जो बेद पढ़ होता है, थोड़ा ग्यान का आँ तो होता ही है काया कि बाबाजी आपको क्या पता मैं क्या कर रहा हूं उन्होंने काया कि अच्छा तुम्हें आता है क्या पर जब उन्होंने बोला चड़ों में सीज जुकादिया और वहीं चमेल सिंधे जब ध्यान में बैठे दर्वाजा बंद करके तो कई दीन बैठे रह गे और वहीं से बैठे बैठे देख रहे थे पन्ना जी में क्या हो रहा है, सुरत में क्या हो रहा है जामर गर में क्या हो रहा है महराजी ने दर्वाजा खोला, गले मिले और उने तन्द छोड़ दिया मेरे कहने का मतलब क्या है जब आप ध्यान में आउस्था में डुपते हैं सरीर मन बुदी से परे होते हैं तो जो बाते आपको मालूम नहीं वो सब कुछ मालूम हो जाएगी जो आँखों से देखा नहीं हो कहीं से बैठे कहीं भी देख सकते हैं मेरे यह तो चमतकार की बात है इसमें नहीं फसन चाहिए कहने का से क्या है जो परमधाम की भासा है उसको सब्द अतीत भासा कहिए आत्मिक भासा कहिए और जो उस अवस्था में पहुंच जाता है वो संसार की सभी भासाओं को जान सकता है अभी समय इजाज़त नहीं दे रहा है मैं संच्छेप में आज का सारी यही बताता हूं कि जो बीबाद चलता है कि परमधाम में क्या नाम है जो ये इंद्रावती नाम है, राजजी नाम है, स्यामाजी नाम है यहां की भासा के अनकूल है यहां की भावनाओं के अनकूल है यहां जो कुछ हम तिन्चरिया करते हैं उसी के अधार पर परमधाम की सारी लिला बंडित की गई है अर्था अन्यता वो तो सब्दाती तेला है राज्जी पान नहीं खाते लेकिन भोग में क्या आपड़ते हैं जब भी भोग होगा पानों की बीड़ा का परसंग आएगा सिर्याज उतारे बस तर पहनी पिछारी कमर पर तो उस समय आज से तीन सो बर्स पहले परमपरा थी भोजन करते समय लोग उपर का भारी भरकम बस उतार कर कुछ लपेट लिया करते तो वो परमपरा इसा ना समझे कि राजी बदे हुए है या की नियम से राजी भी कपड़े उतारेंगे भोजन करेंगे कपड़ा लपेटेंगे पान बीड़ा लेंगे वो बदे हुए लेकिन उसमें ये परमपरा थी हमें चो अश्ट पहर मुल मिलावे से जोड़े रखने के लिए ये सब कुछ यहां के भावों से अर्ष बका बर्नन किया ले मसाला इतका अन्य था वो सब्दातीत लिला है प्रेमी लिला है राजी का या नाम है या नाम नहीं है इसको बिवात का विशे बना कर अपने मन को कलुशित नहीं करना चाहिए इस दिए अब आप सुचेंगे कि जो मुहम्मद साहब के मुख से नहीं कहा गया जो आज तक संसार में किसी ने परब्रहम के शरुब का बढ़न नहीं किया बेदों में किल संकेत करके सबी मौन हो गए रिशियो ने उसका साब्दिक अर्थ किया लेकिन समझ नहीं पाए कि अकामो धिर अमरिता रसेन तिर्टर नकुतश चनोना तमी बिद्वान न विवाए मिर्दो आत्मानम धीरम अजरम इवानम आत्मानम धीरम अजरम इवानम इसका अर्थ सब्द कर देंगे अजर बुढ़ापे से रही थे नित तरूर है आनंद का सागर है आनंद रसे त्रिप्त है कैसा है मौन उपका देंगे निराकार निराकार तो के लिए तो बुढ़ापे सब्द कर प्रियों किया गया है कि वो बुढ़ापे से रही थे कोई स्वरूप तो है लेकिन ब्याख्या कौन करेगा मुहम्मद साहब कहते है कि मैं अल्ला से मिल कर रहा हूँ नबे हजार हरूप बाते सुना हूँ जब लोग पूछते कि कैसा है अल्ला तो आदेसे ही नहीं था बताने का संकेत कर दिया है अमरत अब किसी को समझ में नहीं आया कि अमरत सुरत तो यहां होती है अल्ला तेला कि अमरत सुरत कैसी होती है मुहम्मद साहब को नदेस था कि मुहम्मद तुम्हें मौन रहना है अभी कहने का समय नहीं आया है क्योंकि संसार के लोग इसको समझ नहीं से और दुख है, हमको राजी ने सारा खजाना दिया, हमने उस खजाने को बांटना नहीं सिखा, छिपा कर रख दिया, और दुनिया के कर्मकांडों से अपने को लाद दिया, हमने दुनिया वालों को अपना पत्परदर्सक माना, बानी को पत्परदर्सक नहीं माना, तभी तो आपस में लड़ते जगड़ते रहे, अब समय पुरा होता है, आप धहरे रखिए, कल समय पर चर्चा होगी, आपको इसके आगे का या जो भी परसंग होगा, से जो बाकी है अब टिका में पढ़ कर गें, सारा जान सकते हैं, राजी की किरपा से, सनन्द, मारिफस सागर, क्या क्यामत नामा, कि ठीका जब आप पढ़ेंगे, तो आपको मालू होगा, प्राणाजी की महिमा क्या है, वानी की महिमा क्या है, और चितवनी की महिमा क्या है, तीनों चीजों को केंदर में रखर, सनन्द, मारिफस सागर, क्यामत नामा की वानी कहीं गई है, इसमें कोई समझ होता नहीं आपका सास्त्र क्या कर रहा है आपका कुरान क्या कर रहा है कि प्राणना जी को मानिये वानी को समझे और परमधाम की चितों की जिए इसमें कर्मकान का कोई भी बंदन हावी नहीं होने दिया गया सीधे कह दिया क्यामत नमा में जिस दिन क्यामत नमा की चर्चा हो कि दो जहान को कट्रگ निखाट करें कान्च पर काल माया या योगमाया बब आप कहेंगे कि हमारी लिला तो रास में कहें से छोड़े किया मतनमे की बाणि कि बहुत हो गया राज की बाड़ी पहले दे दी जा चुकी है दो जहान को करो तरक एक पक्ड़ो जो साहे फक्ड़ जो मूल मिलावे में भी राजमान है अब सीथे अपनी सुर्टा लगाई है कोई समझा होता सब्द क्यामत नमा में नहीं है क्योंकि क्यामत नमा पहले उतर गया था मारिफट सागर बाद में उतरा लेकि जब संकलन किया गया तो क्यामत नमा को अंत में दिया जाता है ताकि स्रमण मारिफट नेना जो क्यामत नमा आत्मा के नित्रों से सत्त की पहचान किजिए कि इस अंसार में प्रानत के रूप में कौन आया है, हमारे लिए जो वाणी आई है, यह किसकी आवाज है और हमें करना क्या है, तो कि जित्वनी करनी है, तीन बातों के केंदर में पूरी क्यामत नमा की वाणी है, आप जैसे जैसे कि इसके रस में डूपेंगे, आनद में सरुपोर लोगें अब चुपाँ तरहाएं